Hello friends, Mani Tips channel पर आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे नवरात्रि में जो हम ज्वारे बोते हैं उससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी आज आपके साथ इस वीडियो में शेयर करेंगे। इसके अलावा हम यह भी बात करेंगे कि नवरात्रि के समापन के बाद किस तरह से ज्वारे का विसर्जन किया जाता है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा। दोस्तों, नवरात्रि के प्रथम दिन कलश स्थापना के बाद ज्वारे बोए जाते हैं और इसी के साथ भक्त नौ दिन देवी माँ की पूजा आराधना करते हैं। नवरात्रि में जौ बोने के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं और बहुत सारे लाभ भी होते हैं, इसलिए नवरात्रि पूजा में नौ दिन जौ को पानी दिया जाता है और इन नौ दिनों में रोज़ाना ज्वारे बढ़ते ही जाते हैं और अष्टमी या नवमी को नवरात्रि पूजन के समापन के बाद ज्वारे का विसर्जन किया जाता है। दरअसल नवरात्रि में ज्वारे इसलिए उगाए जाते हैं क्योंकि ऐसी मान्यता है कि जब सृष्टि की शुरुआत हुई थी तो पहली फसल जौ ही थी, इसलिए इसे पूर्ण फसल कहा जाता है। बोए गए जौ सुख समृद्धि का प्रतीक माने जाते हैं और ये अन्नपूर्णा का रूप भी होते हैं। कहा जाता है कि जौ उगाकर भविष्य से संबंधित भी कुछ बातों के संकेत मिलते हैं। यदि जौ तेजी से बढ़ते हैं तो घर में सुख समृद्धि भी तेजी से बढ़ती है और ज्वारों के रंग से हमें पता चल जाता है कि हमारा आने वाला साल कैसा रहेगा। अगर जौ सफ़ेद या हरे रंग का उग रहा है तो यह अत्यंत शुभ संकेत है। अगर ऐसा है तो इसका मतलब है कि आपकी पूजा सफल हो गई है और आने वाला पूरा साल आपके घर में खुशहाली बनी रहेगी और धन आगमन के रास्ते खुलेंगे। जौ अगर नौ दिन तक हरे भरे रूप में फसल की तरह बढ़ जाए तो यह बेहद शुभ होता है। इससे आपकी पूजा सिद्ध हुई और माता रानी की कृपा से आपके घर में सुख समृद्धि बनी रहेगी। दोस्तों, नौ दिन के नवरात्रि के आखिरी दिन हवन के बाद उगे हुए ज्वारों का विधि पूर्वक पूजन के बाद विसर्जन किया जाता है। इस तरह से नवरात्रि का पर्व का समापन होता है। तो आइए अब बात करते हैं कि बोए हुए ज्वारे का विसर्जन किस प्रकार से करें। तो उस दिन सबसे पहले आप प्रातःकाल जल्दी उठकर स्नान करने के बाद माँ भगवती का विधि पूर्वक पूजा अर्चना करें। सबसे पहले कलश हटाएंगे, फिर ज्वारे के पात्र से पाँच या सात ज्वारे के पत्ते तोड़कर माँ दुर्गा के सामने रख दें। फिर थोड़ी देर बाद इन ज्वारों की पत्ती को उठाकर अपने धन स्थान या तिजोरी जहाँ पर आप रुपए पैसे रखते हैं वहाँ पर रख दें। इससे आपका घर सदैव धन धान्य से भरा रहेगा। और बचे हुए ज्वारे को पीपल या बरगद के पेड़ के नीचे रख दें या बहते हुए जल में विसर्जन कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो।
और अगर आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी थोड़ी भी अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को अपना एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में जय माता दी ज़रूर लिखें। फिर से मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।